Our next question is on JC form, Jordan canonical form. मैंने इसकी पहले भी वीडियोस अपलोड की हुई हैं, तो काफ़ी सारे क्वेश्चन थे इससे रिलेटेड कि अगर मिनिमल पॉलिनॉमियल नहीं दे रखा हो तो कैसे जेसी फॉर्म बनाते हैं, या सिर्फ मैट्रिक्स दे रखी हो तो जेसी फॉर्म कैसे निकलेगी, तो वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मैं आपको बताऊंगी कि किस केस में कैसे जेसी फॉर्म्स को निकाला जाता है। अभी मेरे पास जो क्वेश्चन है वो C S I R NET का 2019 दिसंबर का क्वेश्चन है, पार्ट सी का। एंड uh, हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करने के बाद arithmetic multiplicity and geometric multiplicity का क्या मतलब होता है, uh, कैसे कनेक्टेड है ये इससे, वो भी हम देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है कि लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन हमारा R four to R four है, that means कि जो मैट्रिक्स है वो फोर क्रॉस फोर की मैट्रिक्स है। कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनॉमियल दे रखी है, मिनिमल पॉलिनॉमियल भी हमें पता है और इसकी जेसी फॉर्म हमें बतानी है कि क्या हो सकती है। अगर हमें कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनॉमियल पता हो तो हम क्या करेंगे, मैट्रिक्स हमें पता है एंड कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनॉमियल हमें पता है, तो हम इसकी मिनिमल पॉलिनॉमियल को निकाल सकते हैं। ठीक है, कैसे मिनिमल पॉलिनॉमियल को निकाला जाता है वो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। मैंने जब कंपेनियन मैट्रिक्स या फिर रैशनल कैनोनिकल बताया था तो मैंने उसमें मिनिमल पॉलिनॉमियल को निकालने का तरीका भी बताया था, तो आप वो चेक कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब आपको कैरेक्टरिस्टिक एंड मिनिमल पता लग गया तब तो इजी है, वो तो हम डिस्कस कर ही रहे हैं इस वीडियो में। तो अगर कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनॉमियल मैट्रिक्स पता है तो मैट्रिक्स से आप कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनॉमियल को निकाल सकते हो। इसका भी मैंने आपको ये भी एक्सप्लेन किया हुआ है, अगेन लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत ही ईजी तरीके से मैंने बताया हुआ है कि किस तरीके से हम कैलकुलेट करते हैं। मैट्रिक्स अगर डायगनल, डायगनल मैट्रिक्स है या फिर अपर ट्रायंगुलर है, लोअर ट्रायंगुलर है, तो इन केसेस में तो आप देखते ही बता सकते हो कि कैसे कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनॉमियल इसका क्या होगा। ठीक है, then बात करें अगर मिनिमल पॉलिनॉमियल की, तो हम ये जानते हैं let's say कि x minus a, x minus b and x minus t, x minus c, इस टाइप का कोई कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनॉमियल हमें पता है किसी थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स का। तो कुछ प्रॉपर्टीज़ भी आपको मिनिमल पॉलिनॉमियल की पता होनी चाहिए। अगर डायरेक्टली निकल रहा है तो आपको सॉल्व करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। ये प्रॉपर्टीज़ भी मैंने डिस्कस करी हुई, की हुई हैं, आप एक बार लिंक में डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो आपको सबकी लिंक मिल जाएगी कि आपको क्या चीज़ कहाँ से समझना है। तो मिनिमल पॉलिनॉमियल में हमेशा एक फैक्टर तो इंक्लूड किया ही जाता है, जैसे x minus a, x minus b, x minus c, तीनों डिस्टिंक्ट हैं तो ये एक एक बार यहाँ पर आएंगे। Let's say अगर ये मैं स्क्वायर बना देती हूँ इसको, तो in that case x minus a का एक फैक्टर और x minus सी तो यहाँ पर आएगा ही। अगर ये मिनिमल पॉलिनॉमियल नहीं होता तो ये मिनिमल पॉलिनॉमियल होगा। इन दोनों में से हम चेक कर सकते हैं। तो कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ भी हैं जो कैरेक्टरिस्टिक एंड मिनिमल पॉलिनॉमियल को बहुत ही ईजी और जल्दी निकालने में हमारी हेल्प करती हैं, तो वो आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं।
करेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल हमें दे रखी है मैट्रिक्स की x minus two to the power four, minimal polynomial है x minus two to the power two. यहाँ पर जो आइगन वैल्यू है वो क्या है, टू। हम इसकी जेसी फॉर्म कैसे बना सकते हैं, जो मिनिमल पॉलिनोमियल में दे रखा है वो एक जो उसका एक जेसी फॉर्म तो हमें मिलता ही मिलता है, लाइक टू तो रहेगा ही उसमें, एक जो Jordan Blocks है वो टू क्रॉस टू का तो होगा ही, that is must, वो मिनिमल पॉलिनोमियल से हमें पता चलता है। उसका जो सम है वो ये फोर होना चाहिए, ठीक है। जो कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल की जो उसकी डिग्री होती है, जितने भी क्रॉस का वो मैट्रिक्स है उसका सम वही बनना चाहिए। तो पॉसिबिलिटी क्या है कि अगर मैं एक टू क्रॉस टू का जेसी फॉर्म और ले लूँ तो यहाँ पे फोर बन जाएगा, then to तो होना ही चाहिए और मुझे इसका सम बनाना है फोर, तो एक मैं वन प्लस वन का भी लेकर फोर बना सकती हूँ। तो दो जो जेसी फॉर्म पॉसिबल है वो यही दोनों हैं, टू का होना ही चाहिए, ये तो फिक्स्ड है। बाकी मुझे सम जो है फोर बनाना है तो एक या तो मैं टू टू क्रॉस टू का ले लूँ या फिर वन प्लस वन का ले लूँ। एक प्रॉपर्टी मैंने और बताई थी कि अगर मान लो, जैसे अभी तो खैर मुझे सम फोर बनाना है, मान लो मुझे फाइव बनाना होता, ठीक है, तो जो आपके पास मिनिमल पॉलिनोमियल की डिग्री होती है हम उससे ज़्यादा कभी वैल्यू लेकर उसका सम नहीं बना सकते। लाइक मुझे अगर फाइव बनाना है तो टू मेरे पास ऑलरेडी है जो कि फिक्स्ड है, मैं यहाँ पर थ्री लेकर इसका सम फाइव नहीं बना सकती। जो ऑर्डर मुझे मिनिमल में मिला है उससे ज़्यादा का ऑर्डर लेकर मैं उसके सम को नहीं कंप्लीट कर सकती। या तो वो अगेन टू प्लस वन होके फाइव बना सकता है या फिर वो वन प्लस वन इस तरीके से के इस तरीके से फाइव बना सकता है, बट मैं यहाँ पे थ्री का यूज़ नहीं कर सकती, ठीक है। जो भी मिनिमल पॉलिनोमियल की डिग्री रहेगी आपको वो तो लेना ही है, फिर उसके इक्वल या फिर आप उससे कम वाली वैल्यूज से उसका जो सम है उसको बना सकते हो। तो बस यही आपको रूल याद रखने की ज़रूरत है, क्योंकि टू फिक्स्ड था तो मेरे पास जो दो पॉसिबिलिटीज़ आ रही थी वो टू प्लस टू की थी या तो two plus one plus one की थी। तो ये हमारे पास जेसी फॉर्म पॉसिबल है। अगर two cross two plus two की है तो जेसी फॉर्म्स कैसे बनेंगी, टोटल तो फोर क्रॉस फोर रहेगा, आइगन वैल्यू मेरे पास टू है तो यहाँ पर टू टू ये हो जाएगा ज़ीरो एंड वन, इसी तरीके से यहाँ पे बन जाएगा टू ज़ीरो टू, यहाँ पर आ जाता है वन, बाकी सारी एंट्रीज हमारे पास ज़ीरो ज़ीरो होती हैं। तो पहली जेसी फॉर्म जो है वो ये पॉसिबल है, आप ऐसे लिख सकते हो क्योंकि फोर क्रॉस फोर की है तो ये सारी एंट्री ज़ीरो होंगी। आपको ये जो ब्लॉक्स हैं ये खुद ही पहचानने होंगे, इस तरीके से अलग बनकर नहीं आता क्वेश्चन में, इस तरीके से आपको ऑप्शंस में दिया होगा, वो आपको खुद ही आइडेंटिफाई करना है कि कितने ब्लॉक्स की बनी हुई है, और वो इजीली पता भी चल जाता है। लाइक ऐसे बना हुआ है तो आपको इजीली पता चल रहा है कि ये टू क्रॉस टू यहाँ से बन रहा है और यहाँ से बन रहा है, ठीक है। Then जो दूसरी पॉसिबिलिटी है वो कैसे होगी? Four cross four cross four और हमने सम बनाया है two plus one plus one का। यहाँ पर जब टू का बनाएंगे तो इस तरीके से two two zero and one, और जो ये सिंगल का बन रहा है इसमें सिर्फ टू टू आएगा, बाकी ये सारी एंट्रीज हमारी हो जाएंगी ज़ीरो। तो ये दूसरा जो जेसी फॉर्म पॉसिबल है वो ये है। नाउ अब बात आती है कि अब ये जो G M geometric multiplicity and A M arithmetic multiplicity, ये क्या होता है और इससे कैसे कनेक्टेड है। सो, जब हमने डायगोनलाइजेबल के बारे में पढ़ा था, अगेन लिंक आपको वीडियो में मिल जाएगी अगर आप गो थ्रू होना चाहते हो उस टॉपिक के, तो अर्थमेटिक मल्टीप्लिसिटी में था कि जो आइगन वैल्यूज़ हैं वो कितनी बार आई हैं, ठीक है। तो जैसे मान लो टू है, वो फोर टाइम्स ऐसे आया हुआ है, जो कि इसी केस में हम बात कर रहे हैं, तो इसकी जो अर्थमेटिक मल्टीप्लिसिटी होगी वो फोर हो जाएगी। तो इस केस में जो इसकी अर्थमेटिक मल्टीप्लिसिटी है that is four. Eigen value two है, जो यहाँ पर लिखा होता है वो आइगन वैल्यू होती है, बट वो कितनी बार आया है वो उसकी अर्थमेटिक अर्थमेटिक मल्टीप्लिसिटी है। अगर इसी केस को मैं ऐसे ले लूँ एक्स माइनस टू की पावर टू और एक्स माइनस वन की पावर टू, तो हम आइगन वैल्यूज़ की अर्थमेटिक मल्टीप्लिसिटी के बारे में बात करें तो जो टू है उसकी उसकी जो ए एम की वैल्यू है वो टू होगी और वन की भी टू होगी, तो अलग अलग हो गया, ठीक है। अब फोर नहीं हो रहा, दो कितनी बार आया है और एक कितनी बार आया है वो इसकी अर्थमेटिक मल्टीप्लिसिटी है। Then ये जो जी एम है, ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी है, जो हमने उसमें आइगन वेक्टर कितने बन रहे हैं उस corresponding to that eigen value हमने बताया था, वही सेम चीज़ है कि ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी में नंबर ऑफ जेसी फॉर्म्स कितने बन रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने बात की कि दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, जब मैं ये वाला केस ले रही हूँ तो दो जेसी फॉर्म्स बन रहे हैं, ये रहे वो दो जेसी, पहला फॉर्म ये रहा वो दूसरा फॉर्म, कितने ब्लॉक्स सॉरी, तो वो फॉर्म तो मेरे पास दो बन रहे हैं, और अगर मैं ब्लॉक्स की बात करूँ तो दो ब्लॉक्स यहाँ पर बन रहे हैं, तो ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी इसके केस में हो जाएगी टू। अब अगर हम ये वाला केस लें तो इसमें तीन हमारे पास ब्लॉक बन रहे हैं, पहला ब्लॉक ये रहा, दूसरा ब्लॉक ये रहा, तीसरा ब्लॉक ये रहा, तो ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी कितनी हो गई थ्री। तो जो ब्लॉक होता है, नंबर ऑफ Jordan Blocks, वो हमें बताता है ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी। तो अर्थमेटिक मल्टीप्लिसिटी तो फोर है, बट इसकी जो ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी है वो टू भी हो सकती है और थ्री भी हो सकती है। Then हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी, इन दोनों में क्या लिंक है कि जो ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी होती है वो हमेशा less than is equals to arithmetic multiplicity के होती है। या तो जी एम की जो वैल्यू है वो हमेशा लेस रहेगी और लेस नहीं है तो वो इक्वल भी हो सकती है, ठीक है। जैसे कि अगर अर्थमेटिक मल्टीप्लिसिटी वन है तो ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी भी वन होगी, क्योंकि इससे लेस तो नेगेटिव हो नहीं सकती और इक्वल ही हो सकती है, फिर एक ही केस है। तो इसलिए हम अगर ए एम की वैल्यू वन है तो जी एम की वैल्यू ऑटोमेटिकली वन हो जाती है। अब इस वाले केस में भी देख लो, अगर अर्थमेटिक मल्टीप्लिसिटी फोर है तो वो या तो टू है तब भी लेस है और थ्री है तब भी लेस है।
तो ये रिलेशन होता है and A M G M इस तरीके से कनेक्टेड है जॉर्डन के फॉर्म में। आई होप आपको दोनों चीज़ें समझ में आ गई होंगी। इनकेस कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो, लिंक सबका आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इवन मैंने जो Jordan Canonical फॉर्म्स में दो वीडियोस अपलोड की हुई हैं उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Okay, thank you.